क्या मुद्दे रहेंगे? पहली बात यहाँ पे आपका सीधा सीधा टक्कर हो रहा है शोएब अंसारी से।
जी, यहाँ पे मुद्दा तो बाद में है। यहाँ की पहल राज ये है यहाँ मैं एक माफिया गुंडा के खिलाफ मैं चुनाव लड़ती हूँ। इसमें हमारी जनता का पूरा सहयोग और साथ है और यहाँ के कार्यकर्ताओं का पूरा सपोर्ट है मुझे जिताने के लिए।
पूरा सपोर्ट है अंसारियों के खिलाफ, क्योंकि ये चीज़ बहुत बार कही गई है बीजेपी द्वारा कैंपेनिंग में भी कि गुंडा राज को बीजेपी ही खत्म करेगी, क्योंकि वरना गठबंधन जो है वो उनको सपोर्ट देती रहेगी।
जी, आप देखे भी होंगे 2017 से जब योगी जी की सरकार रही थी, आज गुंडा माफिया सब जेल या चाहे प्रदेश से बाहर हैं और आज गुंडा माफियाओं के खिलाफ सरकार की सोच है, चाहे जनता की भी सोच है कि यहाँ गुंडा माफिया खत्म हो।
आखिरी सवाल मेरा ये है कि बार बार गठबंधन कह रही है कि विकास नहीं हुआ, बेरोजगारी है, इस पे वोटिंग होगी और बीजेपी हारेगी।
जी, मुद्दा कुछ नहीं है बोलने के लिए विपक्षियों का, क्योंकि जिस तरह विकास हमारी सरकार ने किया है, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, हमारी सरकार ने पूर्णतः सब काम किया है। उनके बोलने के कुछ रह नहीं गया है। वो झूठ मूठ का लोग एक बोलने का अपना बनाते हैं।
तो प्रत्याशियों के दावे जीत को लेकर पूरी तरह से आश्वस्त, लेकिन आम लोगों की तरह ही लाइन में लगकर वोटिंग का इंतजार करते Gazipur से BSP सांसद Afzal Ansari का चुनाव परिणाम पर क्या दावा है, अब सुनिए उनकी बात।
सर, यहाँ अपना मतदान देने आए हैं, लाइन में खड़े हैं और ये बहुत कम देखने मिलता है। हम, हमने कवर किया है, कई फेज कवर किए हैं, आप अभी लाइन में खड़े हैं। सबसे पहले इस पे आपसे एक बात पूछना चाहूँगा कि ये एक अलग सा नज़ारा है।
नहीं, ये लोकतंत्र का आज पर्व है और इस लोकतंत्र में भारत के संविधान के हिसाब से एक मत देने का अधिकार प्रत्येक बालिग नागरिक को है। तो जब एक ही वोट देने का अधिकार है तो सब अपनी बारी से इस अधिकार का प्रयोग करें। मैं थोड़ा लेट आया हूँ तो जहाँ नंबर है मेरा, जब नंबर आएगा मैं भी अपने वोट कास्ट करूँगा। सभी मतदाता हैं और सभी मतदाता अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं।
सातवां चरण है, 54 सीट है। आपके बारे में काफ़ी बातें हैं जिस हिसाब से कहा जाता है कि आप भी भाप लेते हैं कि <laughs> आगे किस तरह हवा रुख बदल रही है। क्या कहना चाहेंगे इस सातवें चरण के बारे में, किस तरह से देखते हैं इस, इस चरण को?
उत्तर प्रदेश में पिछले पाँच सालों से जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार माननीय योगी आदित्यनाथ के मुख्यमंत्री के हैसियत और उनके मंत्रिमंडल के चल रही थी, उत्तर प्रदेश की जनता ने इस बार बदलाव का फैसला लिया है और निश्चित रूप से इस सरकार का पतन हो रहा है। और अंतिम चरण का जहां तक सवाल है, ये बहुत ही उन लोगों के लिए बुरा होगा, क्योंकि इसमें वो चौवन में दस सीट से लेके चौदह सीट के बीच में ही सिमट जाएंगे।
चौवन में से केवल 10 से 14 सीट।
हाँ, दस से लेके दस भी हो सकती है, ग्यारह बारह हो सकती है, चौदह से अधिक नहीं हो सकती, क्योंकि एक एक ज़िले में एक एक सीट के लिए तरस जाएंगे ये लोग। जनता क्या चाहती है? इस सरकार ने अपनी विफलता को छिपाने के लिए ऐसे ऐसे हथकंडे अपनाए और जनता के सवालों से मुंह मोड़ लिया। जनता महंगाई से त्रस्त है, बेरोजगारी से त्रस्त है, जनता गिरती हुई कानून व्यवस्था से त्रस्त है, जनता बढ़े हुए भ्रष्टाचार से त्रस्त है। वो।